हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो आर चैनल पॉश कोचिंग क्लासेज मैसेल्फ सूरेहा पॉश आज मैं फिर आप लोगों के सामने आई हूँ अपने सेम टॉपिक को कॉंटिन्यो करने के लिए लेकिन उस्ते पहले अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी वीडियो जरूर देखें आप उसके बाद में जो जितनी भी मेरी इंग्लिश ग्रामर पे वीडियो हैं प्लीज चाके जरूर देखेगा और अपनी नॉलेच बढ़ाईएगा इनकेस आपको डॉट्स रहते हैं त ताकि उनको ये चीज ख्लियर हो जाए तो मैंने आपको बताया था कि हमारी इंग्लिश ग्रामर कहती है आर्टिकल्स जो है वो दो तरीके के होते हैं डेफिनेट आर्टिकल होता है और जो आर्टिकल्स है वो होते क्या है इनको डिटर्मिनर कहा जाता है इनका काम रहता है determines or decides something सबसे बड़ी बात यह क्या करते है it signals the coming of noun after it यह हमें noun कौन सा आने वाला है जब भी articles की बात की जाती है उनके बारे में बताता है आप जो definite or indefinite article होते हैं definite article जो रहता है वो है specific article जिसको कहा जाता है the indefinite जो है वो non specific होते हैं जिनको कहा जाता है a or n अब आप बोलेंगे कि मैं यहां पे articles तो already दो discuss कर लिए है तो आज किन articles की मैं बात करने वाली हूँ आज हम article की बात करने वाली हूँ वो article क्या रहता है जिनको हम कहते हैं zero article आप देखते होंगे कि कही बार आपको इस तरह के philips पुछे जाते हैं जहां पे आप थोड़े से confused हो जाते हैं कि यहां पे ना तो वावल की sound की बात करी गई है ना तो consonants की बात करी गई है ना ही specific चीजों की बात की गई है लेकिन फिर भी आपको articles पूछे जाते हैं तो आज मैं उन्हीं के बारे में आपसे बात करने आई हूँ जब भी बात की जाती है ऐसे articles में जो ना तो definite में आते हैं ना ही indefinite में आते हैं ना तो specific होते हैं ना ही non specific होते हैं उन articles को कहा जाता है zero article आप देखें कि बहुत सरी ऐसी चीज़े होते हैं जहां पे कोई भी article लगाने की जरुरत नहीं होती, वहाँ पर आप एक sign लगा देते हैं, इस तरह का sign लगा देते हैं, ये बताने के लिए कि यहाँ पर किसी तरह की article की जरुरत नहीं है, तो उस article को कहा गया है zero article, अब मेरे पास पांच ऐसी चीज़े होंगी जहाँ पर आपको ये समझ में आ जाएगा कि किन किन पहला, पांच पॉइंट्स मैं बताऊंगी, ये फर्स्ट पॉइंट है, जब भी बात किसी institutions की की जाएगी, वहाँ पे कोई भी article नहीं लगता, अब institution कोई भी हो सकता है, आपका school हो सकता है, college हो सकता है, आपका temple हो सकता है, mosque हो सकता है, गुरद्वारा हो सकता है, church हो सकता ह प्रिजन हो सकता है, university हो सकता है, etc. अब देखेगा, आपने सिर्फ एक ही चीज का ध्यान रखना है, institution में कोई भी article तब नहीं लगेगा, जब इन में से कहीं पे भी आपकी मौझूदकी होगी, अगर आप अपने बारे में बताने वाले हैं कि आप particularly एक जगे पे खड़े है या फिर एक जगे पे हैं, वहाँ पे आप किसी तरह के article का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ध्यान रखेगा जब भी institution की बात होगी, वहाँ पे आपकी presence important है, तब जाके वहाँ पे कोई भी article नहीं लगेगा, जैसे example के तोर पे आपके ममी पापा आपको phone करते हैं, पूछते ह आप कहां हैं, तो आप बताएंगे कि I am in college, ठीके, I am in school, वहाँ पे आप किसी तरह के भी article का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ध्यान रखेगा जब भी बात institution की होगी, किसी भी तरह के institution की बात होगी, वहाँ पे आपकी मौजूदगी important है और वहाँ पे किसी तरह का कोई भी article आप अपको आप एक ही चीज नहीं होता, वहाँ पे अगर आपने लिजाता हैं, तो यजो साइन होता है काम नहीं करेगी, वहाँ पे कोई भीarticle का पे ज्गी अगर आपको da parce है पूछा गया तो आप पर जो sign होता है zero article का वो आप apply कर देंगे ये थी पहली चीज अब बढ़ते हैं second की तरफ बहुत ही असान रहता है लेकिन ये बहुत ही confusion होती है बच्चों को कि किन के साथ article इस्तेमाल होता है किन चीजों के साथ article इस्तेमाल नहीं होता अब देखिए second चीज की में बात आर्टिकल नहीं लगता जैसे बस हो गया, स्कूटी हो गई, स्कूटर हो गया, बाइक हो गया, car, train, airplane, ship, etc. वहाँ पे भी कोई आर्टिकल नहीं लगेगा यहाँ ध्यान दीजिएगा मैंने बात करी है means of transport की मैंने simple transport नहीं बोला मैंने बोला है means of transport मतलब आपके आने जाने आपके अवागमन का साधन की मैंने यहाँ बात करी है और जब भी बात की जाएगी आपके आने जाने के साधनों की वहाँ पे किसी भी तरह के आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं होता ध्यान दीजिए means of transport जहां पे भी होंगे जहां पे means आपके लिए बताए गए हैं वहाँ पे transport की बात होगी वहाँ पे आप आर्टिकल आपको इस्तेमाल करना ही करना है वो dependent रहेगा sound पे या फिर dependent रहेगा specific है कि singular noun है जो हमें पूरी चीज के बारे में बता रहा है जिस पे stress डाली जा रही है वो उनके accordingly होगा लेकिन जब means of transport की बात होगी वहाँ पे किसी तरह का आर् means of transport की होगी वहाँ पे भी आप किसी तरह की आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो बढ़ते हैं आगे third thing की तरफ बहुत ही आसान रहेगा ये points अपने दिमाग में रखना आपको कभी confusion नहीं होगी कहाँ पे आपको articles apply करने हैं कहाँ पे आपको zero article का इस्तेमाल करना है अ इलनेस बीमारी किसी बी तरह की फ्लू हो गया ये कोवीड-19 का जमाना है आज कल कोवीड-19 हो गया उसके अलावा टीबी हो गया कैंसर हो गया जैसे नॉमली बात की जाती है blind of one-eye किसी बी तरह के कोई भी बीमारी की जब बात की जाएगी ट्सट्रा वहां पे भी आप देखेंगी किसी तरह के articles इस्तेमाल नहीं होंगे याद रखिये Consonant है, Specific है, Non Specific है, उनका कोई लेना देना नहीं है बस आप याद रखेएगा जब भी बात illness की होगी वहाँ पे आप कभी भी कोई भी article apply नहीं करेंगे ये था हमारा third point, बढ़ते हैं fourth point की तरफ बहुत ही ज़ादा आसान है, जिन भी बचों को confusion रहता है उनके लिए बहुत ही ज़ादा important रहेगा अपने notes बनाईएगा, वहाँ पे लिखकर रखेएगा आपको हर जगे इसका इस्तेमाल होना ही होना है अब देखिए fourth part जो है, जब भी आप meals की बात करते हैं meals हो गया आपके एक वक्त का खाना किसी भी एक तरह का खाने की जब आप बात करेंगे एक particular meal की बात करेंगे जैसे आप बात कर सकते हैं breakfast हो गया आपका आपका brunch हो गया lunch हो गया supper हो गया tea time हो गया dinner हो गया etc जब भी आप किसी तरह के meal की बात करेंगे वहां पे भी आप कोई भी article apply नहीं करेंगे ध्यान में रखिएगा मैंने फर्स्ट आपको बोला जब भी आप किसी institution की बात करेंगे आप कोई भी article apply नहीं करेंगे वो आपको सिर्फ ये ध्यान रखना पड़ेगा जब भी किसी की मोजूदगी किसी की presence की बात कर रही जा रही होगी तब आप किसी भी तरह की article का इस्तेमाल नहीं करेंगे सेगिंड पॉइंट में मैंने आपको बताया जब भी बात means of transport की आएगी वहां पे भी आप किसी तरह का article apply नहीं करेंगे किसी भी तरह के means की आप normally transport की बात होगी वहां पे the buses बहुत सारी जगों पे आता है उसकी बात मैं नहीं कर रही हूँ मैं बात कर रही हूँ means of transport की और जब भी बात means of transport की आएगे किसी भी तरह का article जो है वहां पे use नहीं होगा फिर मैंने आपको बात करी कि जब भी बात illness की आएगी किसी भी तरह की बीमारियों की बात आएगी वहां पे भी आप कोई भी article जो है इस्तेमाल नहीं करेंगे कोई matter नहीं करता vowel का इस्तेमाल हुआ है consonant का इस्तेमाल हुआ है fourth point में मैंने आपको बताया जब आप एक वक्त के खाने की बात करेंगे वहां पे भी आप किसी तरह का article जो है apply नहीं करेंगे बढते हैं last part की तरफ last part भी important ही है जब भी आप बात time of the day night किसी को बताना पढ़ता है कि time, किस time पे आपने ये किया किस time पे वैसा किया जब भी बात होगी time of the day and night वहां पे भी किसी तरह का article जो है इस्तेमाल नहीं होगा जैसे dawn हो गया, dusk हो गया noon time हो गया night हो गया morning हो गया जब भी आप बताएंगे कि किस time पे मैंने कोई भी चीज करी थी किसी भी तरह की चीज की बात की जा रही होगी कि particular time की बात की जा रही होगी वहां पे भी कोई article आपको use नहीं करना है तो ये पांच पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज़ादा important है आपको किसी तरह की confusion नहीं होनी चाहिए कहां पे आपको articles इस्तेमाल करने होते हैं कहां पे आपको historical events की बात करती हूं मैं universal truths की बात करती हूं ये जो चीजे होती हैं इनके साथ आप किसी तरह की छेड़खानी नहीं कर सकते अगर in case आपको इन तरह की sentences में आपको किसी तरह से articles apply करने के लिए बोला जाता है आप देखिएगा जो ये जैसे आपको sentences दिये ये होंगे वो वैसे ही रहने चाहिए जितने भी universal truths होंगे उनको आप change नहीं कर सकते आपको जैसे मैं example के तरह पर आपको बताती हूं जैसे example में लेती हूं honesty is the best policy सभी को पता है ये ये universal truth है अगर इसके साथ किसी ने छेडखानी की बात करी ऐसे करके अगर आपको करने की बोला जाये तो आप नहीं कर सकते आपको इस तरह से गर फिलब दिया जाता है वो आपको confused करने के लिए दिया जाता है जितने भी universal truths होते हैं उनके साथ आप किसी तरह की छेडखानी नहीं कर सकते तो ये normal होता है जो सभी को पता होता ही होता है जो 5 points बच्चों को पता नहीं होते हैं वो points मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है उमीद करती हूँ आपको समझ आई होगी in case कोई doubt होगा तो please comment section में जरूर बोलिएगा उससे पहले जो मेरी articles पर मैंने previous videos बनाई थी प्लीज जाके जरूर देखिएगा तब जाके आपको ये article, zero article जो है वो अच्छे से समझाएगा thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए प्लीज जादा से जादा अपने friends, relatives और जितने भी know उन है आपके उनको बोलिएगा हमारी जो चैनल है उनको subscribe करें हमारी वीडियो देखिए अगर कोई भी आपको doubts हो कुछ भी आप चाहते हैं topic पे वीडियो के लिए आप बोलना चाहते हैं तो please comment section में जरूर बोलिए हम उस topic पे particular topic जो भी आप बोलेंगे उस पे वीडियो बनाएंगे तापकि आपकी knowledge में हम help कर सकें Thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए have a very nice day